Hello friends, welcome to study with Shilpi. Friends, आज हम बात करने वाले हैं ugcnet के एग्ज़ाम में जो बड़ा बदलाव किया गया है उसके बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि ugcnet jun 2024 का एग्ज़ाम ऑफलाइन होने वाला है, जो कि अभी तक ऑनलाइन होता था। हमें ये तो नहीं पता कि ये बदलाव अचानक क्यों किया गया है, पर जो भी है इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, एग्ज़ाम चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैंने भी बहुत सारे एग्ज़ाम दिए हैं जिनमें से कुछ ऑनलाइन मोड में थे और कुछ ऑफलाइन मोड में, और मैं जितना समझ पाई हूँ कि दोनों ही मोड में, चाहे वो ऑनलाइन हो या फिर ऑफलाइन हो, कुछ फ़ायदे होते हैं तो कुछ नुकसान होते हैं। इसलिए कोई भी मोड एकदम परफेक्ट नहीं होता है, दोनों में कुछ कमियां होती हैं और दोनों में ही कुछ अच्छाइयाँ होती हैं। लेकिन फ्रेंड्स, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिससे हमारी सफलता निर्धारित होती है वह है हमारी तैयारी। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपकी तैयारी अच्छी है, आपने अच्छे से पढ़ाई की है और एग्ज़ाम के सिलेबस को अच्छे से तैयार किया है, तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, आपके लिए एग्ज़ाम के दोनों ही मोड अच्छे हैं। आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपकी तैयारी आपको सफलता दिलाएगी। इसलिए फ्रेंड्स, मोड की टेंशन छोड़कर आप अपना पूरा ध्यान, अपना पूरा फोकस अपनी तैयारी में लगाइए और जो भी चेंज हुए हैं उसे सकारात्मक रूप से लेते हुए अपनी पढ़ाई में लगे रहिए और अपनी तैयारी को और मजबूत करिए। फ्रेंड्स, आपको पता है कि आपका एग्ज़ाम जून में होने वाला है, तो अपने समय की अहमियत को समझते हुए तैयारी में लगे रहिए। फ्रेंड्स, आप ज़रूर सफल होंगे। All the very best. I hope कि इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प ज़रूर मिली होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.